कि नमस्कार स्वागत आप सभी का सुझस सारांस के इस क्लास में इस क्लास में हम पढ़ते हैं राजिस्थान का करेंट अफेर्स जिसका अधार होता है राजिस्थान सरकार की सुझस करते हैं हेड लैंज के साथ सबसे पहले जानकारी नये ज्लौंका इस्थापना कारेक।jal हैं राजिस्थान में पचल मिलाकर अब 10 संभाग हो चुके हैं तो इन सभी की जानकारी हमने एक ही क्लास में पढ़ी थी जहां कौन से संभाग में कौन सा जिला है तो उसको आज रिपीट नहीं करेंगे आगे बढ़ते हैं अगली जानकारी की तरफ यह है राजीव गांधी ओलंपिक जिसमें ग्रामीड और शहरी ओलंपिक जो एक साथ आयुजित हो रहे हैं अब 2023 में जबकि 2022 में जो आयुजित हुए थे वह केवल ग्रामीड ओलंपिक थे अब ग्रामीड और शहरी ओलंपिक दोनों का युजन एक साथ किया जा रहा है शुरू हो चुका है दो तीन वार इसकी डेट पोस्पॉ सब्सक्राइब को देखेंगे इसके बाद है वीडियो कॉंटेश्ट अब 5 सितंबर तक तो पहले हमने जरूर पढ़ा है लेकिन अब इसमें डेट जो है वह आगे बढ़ गई है पहले यह जो जन सम्मान वीडियो कॉंटेश्ट था यह केवल 6 अगस्त तक था आब इसकी ज जानतर ऐसी हैं जो लगातार चल रही हैं जैसे की राजीब गांधी ग्रामीड एवं शहरी ओलंपिक पहले बीएं पढ़ चुके हैं इसके अलावा 50 जिले और 10 संभाग यह पहले पढ़ चुके हैं तो कुल मिलाकर अगर नई जानकारी की बात की जाए तो आज की न्यूज और इसके बाद राजीब गांधी शहरी एवं ग्रामीड ओलंपिक 2023 तो सबसे पहले है राजिस्थान की जन आधार योशना को अवर्ड कौन सा वर्ड दिया गया किस ने प्रदान किया तो एटी गवर्मेंट डिजिटेक अवर्ड 2023 के दोरान राजिस्थान की जन आधार य मिला है और किस समारों में तो यह है इटी गवर्मेंट डिजिटेक अवर्ड 2023 इसके द्वारा राजिस्थान की जन आधार योशना को गोल्ड अवर्ड दिया गया है अभी कुछ टैम पहले जैसे की पाला नहार योशना को मिला है स्कॉच गोल्ड अवर्ड इस तरह कि कौन पांस सितंबर कर दी गई है साथ जुलाई से प्यारम हुए यह पहले इसकी डेट 6 अगस्त थी यह पुरानी डेट थी अब इसको बढ़ा कर कितना कर दिया है पांस सितंबर 2023 तक क्या है यह योशना का वेवरण या इस कारेकरम का वेवरण क्या है तो सरकार की जो महंगाई की वेब सैट यानि की जन सम्मान डोट राजिष्थां डोट जियोवी डॉट इन पर डालता है तो इन में से कुछ जो चुनिंदा लोग होंगे हर दिन उनको सम्मान दिया जाएगा सम्मान सुरूप उनको राशी दी जाएगी प्रथम परुसकार दूसरा और तीसरा इन त से लेकर 120 सेकंड तक का एक वीडियो गुना कर जन इस हैस्टेक के साथ हैस्टेक जन सम्मान जयराजिस्थान के ही साथ कम से कम दो सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अप्लोड करना होगा जैसे कि एक हो गया जैसे के ट्विटर या एक हो गया जैसे कि इंस्टाग्राम तो विजेताओं को क्या क्या मिल रहा है प्रथम परोस्कार एक लाग रुपे क्या पता आप में से कोई से जीती ले तो काफी अच्छी खासी रखम है पांस सितंबर तक की लगातार चली रहें तो आप भी ट्राई कर सकते हैं सरकार की जो भी योईशना है उनके बारे में 31 से ले तो 50,000 मिल जाएंगे तीसरा परोस्कार जीता तो 25,000 मिल जाएंगे और इसके अलावा हर दिन 11,000 रुपे की भी 100 परोस्कार दिये जाएंगे तो जिन लोगों को रील बनाने में इंटरस्ट है वो इस तरह की बनाएं तो उनकी अच्छी खासी इंकम भी हो सकती है एक लाग आपका पंजिक्रत होना चाहिए प्रतिभागी का स्वयम का बैंक खाता होना चाहिए जो की जनाधार में पंजिक्रत हो अगली योजना है यह अगला कारेक्रम जो आज की न्यूज में है राजीव गांधी शहरी एबम ग्रामीड ओलंपिक जो 5 अगस 2023 को शुरू हो चुके हैं 18 सितंबर तके संचालित रहेंगे इसमें लगभग 58.5 एक लाख खिलाडियों ने पंजिकरन कराया है कौन-कौन से विभागों दौरा आयोजन किया जाएगा तो खेल विभाग सिक्षा विभाग पंचायती राजवम ग्रामीड विकास विभाग स्वायत शासन ठीक बाद नहीं है क्योंकि बहुत वड़ायोजन जाएग के अलग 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 उम्र के भी सिर्मस ह 오 फी होगा तो अगर स्कूल से सामिल होते है तो सिक्षा विभाग अपनी अंप ही हो खाओ कॉल हो पोर्घर विभाग इस तरह से बहुत सारे इभाट मेंट involved है कुल बजट रखा गया 130 करोड रुपे जबकि ग्रामेड ओलंपेक 2022 का बजट कितना था 40 करोड रुपे क्या इसमें कोई आयू सीमा है खलाडियों के लिए तो इसमें कोई आयू सीमा निरधारित नहीं है सभी आयू बर के खलाड़ी इसमें पात्र होंगे पर कौन कुन से खियल सामील है शहरी शच्टरों में साथ खिल सामील है एटलेटिक्स कबड़ी टेनिस बॉल क्रिकट बॉल Debbie коन कोछेला इसे हैं जो केबल शहरी शित्रों में सामील हैं birthday यह ये पांचों उधर भी है उधर यानि की ग्रामिन शित्रों में कौन-कौन से खेल है कबड़ी टैनिस वाल क्रिकेट बॉलीबॉल फुटबॉल शूटिंग बॉल या शूटिंग बॉलीबॉल खोखो और रस्सा कसी यहां ऐसे दो खेल कौन से हैं जो केबल ग्रामिन शित्रों में हैं तो वह हैं रस्सा कसी और शूटिंग बॉलीबॉल दो खेल यहां नए हैं और दो खेल शहरी शित्रों में शहरी ओलम्पिक में नए हैं इसके बाद किन इस्तरों पर खेलों का आयोजन और कब किया जाएगा तो ग्राम पंचायत इस्तर पर होगा 5 से लेकर 10 अगस्त दोनों ही जगए यानि कि ग्रामीर में भी और शहरी में भी शरूब डो खेलत सेम अगस्तरों है और एक इस्तर जो नगर निकाए स्तर के के फ़क्यूलंट है अब इसमें बचाएग लोग इस्तर जो ựए यहां है वहां नहीं फिर जिला और राज इस्तर दोनों में common है तो यहां होगा ग्राम पंचायत इस्तर 5-10 अगस्त ब्लॉक इस्तर पर होगा 17-22 जिला इस्तर पर होगा यानि कि समापन किस दिन है इनका समापन है 18 सितंबर प्राश्व्त कब से है तो पाँच-पी फ्हitty क्रत कि खिश्व थोड़ा अधिक कितनी है तो फोड़ा के खेने है तो शैरी शेत्रों में नहीं है आज का अभ्यास प्रस्पोर्मिशन इन सोशल सेक्टर श्रेणी में इटी गवर्णमेंट डिजिटेक अवर्ड 2023 के दोरान गोल्ड अवर्ड प्रदान किया गया आपके पालनहार योजना जनाधार योजना मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना या फिर चरंजी भी स्वास्त भीमा योजना तो क्या होगा उत्तर बताएं आप कमेंट्स में आप मिलते हैं कल अगली न्यूज के साथ अगली क्लास में धन्यवाद